नमस्कार। Akashvani की राष्ट्रीय साहित्यिक पत्रिका Sahitya Bharati में आपका स्वागत है। मैं हूं नवोदिता मिश्रा।
और मैं नीलम मलकानिया।
हवाओं में कुछ तो खास आप भी महसूस कर रहे हैं ना? इस गुलाबी ठंड में हमें तो मौसम के मिजाज के अलावा बहुत सारी साहित्यिक हलचल की आहट भी सुनाई दे रही है।
और क्यों ना हो, इन दिनों कई रसिक मित्र दिखाई दिए कैलेंडर पर अगले 4 महीनों तक विविध साहित्योत्सवों की तिथियों पर मार्कर पेन से गोले लगाते हुए, यानी बड़े संस्थागत आयोजनों के साथ साथ छोटे व्यक्तिगत स्तर पर आयोजित साहित्यिक इवेंट्स का भी समावेश।
दीपावली की दस्तक भी इस पूरे उत्साह में मानो खुशियों भरी एक नई रोशनी पिरो रही हो। इधर दिवाली के साथ साहित्य का भी तो रिश्ता है। श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी की अमर पंक्तियां अक्सर याद आती हैं। आओ फिर से दिया जलाएं, भरी दोपहरी में अंधियारा, सूरज परछाई से हारा, अंतरतम का नेह निचोड़ें, बुझी हुई बाती सुलगाएं, आओ फिर से दिया जलाएं।
मन को छू लेने वाली कुछ पंक्तियां मुझे भी याद आ गईं। महादेवी वर्मा के शब्दों में, मधुर मधुर मेरे दीपक जल, युग युग प्रतिदिन प्रतिक्षण प्रतिपल, प्रियतम का पथ आलोकित कर, मधुर मधुर मेरे दीपक जल।
दिवाली की जगमग जगमग बच्चों के लिए एक नया उत्साह लेकर आती है। ये उमड़ पड़ता है इंटरनेट पर सैकड़ों बाल कविताओं के रूप में, चाहे क्लास में मिले होमवर्क की शक्ल में ही सही।
वैसे देखा जाए तो बाल साहित्य का अपना एक विस्तृत विश्व है, अपनी कायनात है। दुनिया की हर भाषा बोली में सदियों से उत्कृष्ट रचना कार्य होता आ रहा है। हमारे देश के कई साहित्योत्सवों में बाल साहित्य को विशेष स्थान दिया जाता है। साहित्य अकादमी के सचिव डॉ. के. श्रीनिवास राव के अनुसार,
हर साल की तरह नवंबर में, जैसा आपने कहा, बाल साहित्य पुरस्कार की वितरण समारोह की इंतजार रहती है सभी बाल साहित्य साहित्यकारों के और बच्चों का भी उस समारोह का अटेंड करने का। और इस साल की जो ये समारोह जो है 9 नवंबर 9 तारीख को दिल्ली की जो त्रिवेणी सभागार में दिया जाएगी शाम को 5 बजे। और जैसा साहित्य अकादमी की परंपरा है, साहित्य अकादमी के अध्यक्ष के हाथों से ये पुरस्कार दिया जाएगा। और जैसा कि आप सब जानते हैं, साहित्य अकादमी 24 भारतीय भाषाओं को मान्यता प्राप्त दिए हैं और इसमें बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े लेखक हैं इसमें। और जैसा कि हमारी अंग्रेजी में सुधा मूर्ति जी है, हिंदी में सूर्यनाथ सिंह जी है, और कन्नड़ा में विजयश्री हल्दी, तुकाराम सेठ कोंकणी, और उसी तरह मराठी में एकनाथ अवहद, इस तरह का मतलब बहुत अच्छे अच्छे लेखकों को ये पुरस्कार दिया जा रहा है। और ये है 9 तारीख को शाम को 5 बजे। और 10 तारीख को सवेरे 10 बजे साहित्य अकादमी के सभागार में पुरस्कार दिया जाएगा। वे सब अपने अपने उनकी साहित्यिक यात्रा है, वो क्यों बाल साहित्य को चुना, क्यों बाल साहित्य लिख रहा है, इन चीज़ों को अपने रूबरू में 10 तारीख सवेरे सभी साहित्यकार उसमें बताएंगे। वो भी एक बहुत अच्छा रोचक कार्यक्रम होगा। उसमें भी बच्चों को भी अच्छे अच्छे चीज़ सुनने को मिलेंगे एक साहित्यकारों का मुंह से, क्योंकि बच्चे हैं उनकी लिखी गई पुस्तकों को पढ़ते होंगे। एक तो इसमें दो है, एक तो उस साहित्यकारों को वो खुद देख सकते हैं और उनको सुन सकते हैं, और वो लोग बाल साहित्य क्यों लिख रहा है ये भी एक सुन के एक प्रेरणा ले सकते हैं और एक इंस्पिरेशन लेके आगे फ्यूचर में वो भी एक बाल साहित्यकार बन सकते हैं, एक मौका है।
अगर अनुमति हो तो मैं एक शिकायत का जिक्र करना चाहूंगा, खासतौर से हमारे बच्चों की ओर से, कि साहित्य अकादमी की बात जब होती है तो उनके लिए जो साहित्य लिखा जाता है उनके पुरस्कार तो मिलते हैं, लेकिन उनको अगर कोई किताब पढ़नी हो तो उनको ऐसा कुछ मिल नहीं पाता कि वो कहाँ जाएं और कैसे जुड़े साहित्य अकादमी से। तो क्या कहेंगे आप?
नहीं, देखिए, आपके प्रश्न तो बहुत ही अच्छे प्रश्न है और आपने इतने साल इस प्रश्न को नहीं पूछा, वो भी एक अच्छी बात है। अभी अभी पूछ रहे इसलिए क्योंकि साहित्य अकादमी बाल साहित्य छपना भी बहुत कम छपती है और बाल साहित्य पुरस्कार भी 2010 से शुरू किया, लेकिन हम लोगों ने पिछले 2-3 साल से बाल साहित्य का पुरस्कार जो मिला हुआ कृतियों को भी अन्य भाषाओं में अनुवाद करने का, जैसा बाल साहित्य अकादमी अवार्ड की जो करते हैं हम लोग दूसरी भाषाओं में अनुवाद, इस बाल साहित्य पुरस्कार जो मिला है उनको दूसरी भाषाओं में अनुवाद करने का भी एक प्रक्रिया शुरू किया। उसके साथ साथ जो आपने पूछ रहे हैं, एटलीस्ट दिल्ली स्थित जो चिल्ड्रन है जिनको साहित्य पे रुचि है, बाल साहित्य पढ़ना चाहता है, इन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमारे साहित्य अकादमी की लाइब्रेरी में एक चिल्ड्रन कॉर्नर करके बच्चों के लिए क्रिएट किया है, सब तैयार है। बहुत जल्दी से जल्दी हो सकेगा तो इसी नवंबर में उनकी उद्घाटन हो जाएगी। उसके बाद दिल्ली और दिल्ली के आसपास की जितने भी बच्चे हैं कभी भी साहित्य अकादमी की लाइब्रेरी विजिट कर सकते हैं। वहाँ बच्चों की पुस्तक उपलब्ध होगी, उनको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और मेंबरशिप का भी हम उनका प्रोविज़न एक करने का कोशिश में है, वो भी जल्दी से जल्दी शुरू होगी। हम चाहते हैं कि आपका आकाशवाणी के माध्यम से जब भी इसकी उद्घाटन होगी फिर और एक बार सबको बता देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आए और इस चिल्ड्रन कॉर्नर की लुत्फ उठाए।
चलते चलते डॉक्टर श्रीनिवास राव, एक ख्याल ऐसे ही मन को छू गया कि बाल साहित्य को हम अगर एक सिक्के के दो पहलू के तौर पर देखें तो एक तरफ हमें वो बड़ी उम्र के साहित्यकार दिखते हैं जो बच्चों के लिए लिखते हैं, लेकिन वहीं सिक्के को पलटो तो पता लगता है कि देश में ऐसे बच्चे भी हैं जो बच्चों के लिए लिख रहे हैं। तो क्या हम इसको मतलब एक बाइनरी के रूप में देख सकते हैं?
ये तो अच्छी बात है। देखिए, स्कूल लेवल में तो हम देख ही रहे, हर स्कूल के जो मैगजीन्स में अच्छे अच्छे चीज़ लिखते हैं और उसके साथ साथ हम आजकल ये भी देखने लगे हैं स्कूल जाने वाले बच्चे अच्छे अच्छे किताब लिख रहे हैं और बहुत सारे बाहर भी आ रहे हैं इस तरह का। उन लोगों को भी हम लोग उनके टैलेंट को ध्यान में रखते हुए हर साल हमारे फेस्टिवल में बच्चों के लिए एक पूरा दिन डेडिकेट करके बच्चों को बुलाया जाता है और उनसे कविता लिखवाया जा रहा है, उसमें कॉम्पिटिशन्स रख रहा है, कहानी भी, कविता भी, ड्राइंग भी, हर चीज़ की। और उन लोगों के लिए भी कुछ ना कुछ और योजना होना चाहिए सरकार की तौर से भी, जैसे बड़ों का है वैसे बच्चों के लिए भी होना चाहिए और उसका भी ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा आगे कुछ ना कुछ करेंगे।
डॉक्टर श्रीनिवास राव, आकाशवाणी के श्रोताओं के लिए और खासतौर से मतलब बच्चों के बिहाफ पर मैं आपको धन्यवाद कहता हूं अपना समय बिताने के लिए।
शुरुआत में हमने जिक्र किया संस्थागत आयोजनों के अलावा व्यक्तिगत साहित्यिक पहल का। उदाहरण के तौर पर Lal Bahadur Shastri academy of administration के निदेशक डॉक्टर संजीव चोपड़ा ने सेवानिवृत्ति के बाद देहरादून में एक वार्षिक आयोजन प्रारंभ किया। डॉक्टर चोपड़ा स्वयं एक लेखक भी हैं। दो बातें डॉक्टर संजीव चोपड़ा के साथ।
मनोज, देखिए, इस समय भारत में 256 लिटरेचर फेस्टिवल्स हैं और कुछ बहुत बड़े हैं, कुछ बहुत छोटे हैं और अलग अलग विधाओं में हैं, अलग अलग शहरों में हैं, अलग अलग बजट्स के साथ चलते हैं। तो क्योंकि मैं पढ़ने लिखने से तो वास्ता रहा ही और मैं 2010-12 से काफ़ी लिटरेचर फेस्टिवल्स में आता जाता रहता था। यहाँ दिल्ली में भी एक बुक्स एंड ऑथर्स प्रोग्राम मैंने सिविल सर्विस इंस्टीट्यूट में शुरू किया था, जिसमें हम सिविल सर्वेंट्स की किताबों को लेकर चर्चा करते थे हर महीने।
तो मुझे ये लगा कि जो हमारे लिटरेचर फेस्टिवल्स हैं ये बहुत ही पर्सनालिटी फोकस्ड हैं कि किसी भी एक बहुत जाने माने ऑथर को बुला लो, एक फिल्म स्टार को बुला लो, एक पॉलिटिशियन को बुला लो, एक गुरु को बुला लो, और आपके पास अगर बजट है तो आपका फेस्टिवल कामयाब हो जाएगा, because there will be a buzz about it and you can have 200, 400, 500 लोग इकट्ठा हो जाएंगे, तो एक फेस्टिवल हो गया। मेरे को ये लगता था कि देखिए लिटरेचर फेस्टिवल को जो अच्छी किताबें देश में आ रही हैं, चाहे वो नोन ऑथर्स की हों या लेस नोन ऑथर्स की हों या अननोन ऑथर्स की हों, हमें फोकस किताबों पे देना है, पर्सनालिटीज पे नहीं।
जी, क्या बात।
तो लिटरेचर फेस्टिवल जो वैली ऑफ वर्ड्स का है उस पे फोकस किताब है, किताब का एक ऑथर है, एक ऑथर जो बहुत प्रतिष्ठित है उसकी किताब अगर बहुत अच्छी है तो वो भी आएगा, लेकिन फोकस हमारा उस पुस्तक पे है। और हमारा फोकस है कि पिछले 6 साल से हम पिछले वर्ष की जो सबसे अच्छी किताबें 8 विधाओं में हैं, जिसमें Hindi fiction, Hindi non fiction, भारतीय भाषाओं से हिंदी में ट्रांसलेशन, हिंदी में अनुवाद, इसी तरह इंग्लिश की सबसे अच्छी पुस्तक, इंग्लिश की नॉन फिक्शन की, इंग्लिश में ट्रांसलेशन भारतीय भाषाओं से, यंग एडल्ट्स 11 से 16 साल के बच्चों के लिए और उससे नीचे वाले बच्चों के लिए, इन 8 विधाओं में जो पुस्तक पिछले साल, पिछले कैलेंडर ईयर में जो 40 सबसे अच्छी पुस्तकें होती हैं, हम उन्हीं ऑथर्स को अपने फेस्टिवल में बुलाते हैं। इसके अलावा कुछ एक एक्सेप्शंस होती हैं, किसी मतलब कोई सिविल सर्वेंट राइटर हो जाए, किसी की कुछ और एक्सेप्शंस हो सकती हैं, लेकिन कोर जो हमारा फिलॉसफी है वो ये है कि हम साल के शुरू में भारत के सब पब्लिशर्स को और वेबसाइट पे कहते हैं कि आपने जो भी किताबें 1 जनवरी से लेके 31 जनवरी तक पिछले साल में पब्लिश हुई हैं वो आप हमें भेजिए, और हमारे पास 700-800 किताबें हर साल आ जाती हैं।
अच्छा।
उन 700-800 किताबों में फिर हम अपने वॉलंटियर्स के साथ, अपने सेक्रेटेरिएट के साथ फिर हम इनकी एक लॉन्ग लिस्ट बनाते हैं और उस लॉन्ग लिस्ट को फिर हम अपनी जूरी के साथ पेश करते हैं। हमारा जूरी का ये है कि जो पिछले साल जिस कैटेगरी में विजेता रहता है वो इस साल की जूरी में उसको हेड करता है।
अच्छा।
जैसे पिछले साल रुद्रांशु मुखर्जी की पुस्तक टैगोर एंड गांधी पे उनको सर्वप्रथम पुरस्कार मिला था, उनको वो इस साल की जूरी के हेड हैं, उनको सेलेक्ट किया था इश्तियाक अहमद साहब ने। तो हर साल ये कड़ी चलती रहती है, क्योंकि हम अपने आप को इस सिलेक्शन प्रोसेस से थोड़ा दूर रखना चाहते हैं, because आमतौर पे ये प्रेशर रहता है फेस्टिवल ऑर्गेनाइजर्स पे कि जिस संस्था से आप अनुदान ले रहे हैं, जिस संस्था से आप ग्रांट ले रहे हैं, चाहे वो सरकारी हो चाहे वो गैर सरकारी हो, एक प्रेशर तो रहता ही है। तो हमने अपने आप को इस प्रेशर से बिल्कुल इंसुलेट कर रखा।
अच्छा।
और इसलिए बढ़िया चीज़ ये है कि मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन हमारी पुस्तकें जो हमारे यहाँ शॉर्टलिस्ट हुई हैं वो बाद में बुकर प्राइज़ उनको मिला है, बाद में उनको साहित्य अकादमी मिला है, और वो ऐसी पुस्तकें जो हमारे यहाँ फर्स्ट प्राइज़ नहीं ले पाई, लेकिन it's a good process, because fact ये है कि जो 5 किताबें शॉर्टलिस्ट होती हैं उनमें उनमें बहुत कम अंतर है मनोज। बहुत डिफिकल्ट है ये डिसाइड करना कि पुस्तक इसको मिलना चाहिए या पुस्तक इसको मिलना चाहिए, वो सब जैसे चित्र में तो वैसे ही है।
जैसे चित्र में होता है।
तो इसलिए ये एक यूनिक जो हमने जो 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 किया है कि हम हर साल नए ऑथर्स को, सर्टनली नई किताबों को, नए ऑथर्स तो नहीं, लेकिन हर साल नई किताबें आती हैं, हर साल वो परंपरा चलती रहती है। इसके अलावा जो हमने 2 सालों से शुरू किया है इति नृत्य, जो 8 क्लासिकल फॉर्म्स हैं इंडिया के डांसेस के, उनके अप टू 25 इयर्स के जो युवक हैं उनको प्रमोट करते हैं। इति नाट्य शुरू किया है, इति स्मृति है, और डिबेट्स हैं। डिबेट्स भी जो हमारी हैं वो हम फोकस करते हैं कि जो बच्चे केंद्रीय विद्यालय में हैं, सैनिक स्कूल्स में हैं, रेलवे स्कूल्स में हैं, बीएसएफ स्कूल्स में हैं, उनके बच्चों को हम और ज़्यादा प्रोत्साहन दें ताकि वो अपनी बात को रख सकें। जो वैली ऑफ वर्ड्स के जो प्रमुख उद्देश्य हैं, एक तो है इंटरजनरेशनल डायलॉग, क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत डायलॉग्स हो रहे हैं देश में, लेकिन इंटरजनरेशनल डायलॉग होना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए कई जगह पे हम जो यंग एडल्ट्स की पुस्तकें हैं उसमें हम ऑथर को, एक यंग एडल्ट को और एक उनके टीचर को या एक एक्सपर्ट को बिठाते हैं, क्योंकि जो बच्चा है, जो 11 से 16 साल का जो बच्चा है, वो उस चीज़ को कैसे देखता है, how does he look at reality and the author and an expert. अब जैसे whether it is on the history of science और the history of mathematics और on various other things, so this becomes a very interesting aspect. फिर हमारा मिलिट्री हिस्ट्री पे है, इकोलॉजी पे है, तो इस तरह से ये जो वैली ऑफ वर्ड्स है, या तो हिंदी में इसको हम शब्दावली या शब्दावली भी कहते हैं, तो इस तरह से ये चल रहा है।
बहुत ही अच्छी बातें बताई डॉक्टर संजीव चोपड़ा आपने। मैं इसको कंक्लूड करना चाहूंगा एक छोटा सा एलसीएम निकालते हुए, आपके व्यक्तित्व के कई रूपों को एक साथ जोड़कर। जाता हूं इस किताब पे, we the people of the states of Bharat. मैंने सरसरी निगाह मारी, कुछ पन्ने पढ़े और अब मेरा मन कर रहा है मैं दोबारा युवा बन जाऊं और एक अटेम्प्ट, और उसके लिए मैं ये किताब जरूर पढ़ूं, मेरे बहुत काम आएगी। आप स्टूडियो में आए आकाशवाणी के, और वो भी दिल्ली के स्टूडियो में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मनोज, और बहुत मज़ा आया आपके साथ वार्ता करके। Thank you.
देश की कुछ भाषाओं बोलियों का विस्तार कई राज्यों को समाहित करता है। संथाली भी उन्हीं में से एक है। झारखंड, पश्चिम बंगाल और ओडिशा के अलावा असम, बिहार और त्रिपुरा में भी संथाली बोली जाती है।
संथाली का उल्लेख होते ही याद आते हैं साहित्यकार और शैक्षणिक कार्यकर्ता प्रोफेसर दिगंबर हांसदा। उन्हें 2018 में पद्मश्री से अलंकृत किया गया था। वो संथाल साहित्य अकादमी के संस्थापक सदस्य भी थे।
19 नवंबर को उनकी पुण्यतिथि है। साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में उनका विस्तृत कार्य हमेशा याद रखा जाएगा।
13 नवंबर को प्रख्यात साहित्यकार गजानन माधव मुक्‍तिबोध की जयंती है। उनके कृतित्व के विशिष्ट बिंदुओं पर प्रकाश डालते हुए खंडवा मध्य प्रदेश के कवि और लेखक गोविंद शर्मा।
कहते हैं मुक्‍तिबोध की कविता फैंटेसी की कविताएं हैं। वहीं कुछ साहित्यकारों का यह भी कहना है कि मुक्‍तिबोध की कविता स्वप्न कथा यानी फैंटेसी की कविताएं नहीं है, बल्कि आजादी के बाद की राजनीति का यथार्थ चित्रण है। गजानन माधव मुक्‍तिबोध ने स्वतंत्रता के 30 साल भोगे हैं और आजादी के 17 साल भी। 47 के पहले आजादी के स्वप्न देखे हैं और आजादी के बाद नए भारत को गढ़ने के स्वप्न भी देखे हैं। फिर भी उनकी कविताओं में यथार्थ बोध ही प्रमुखता से उभरा है। मुक्‍तिबोध की कविता को डिकोड करना पड़ता है। वे एक विशिष्ट संकेत की भाषा का उपयोग करते हैं। उनकी कविताएं आसान नहीं हैं, दुरूह और क्लिष्ट संकेतों के कवि हैं वे। उन्होंने अपनी भाषा गढ़ी है। उन्होंने अपने भाषा में देशज और अन्य भाषाओं के शब्दों को स्थान दिया है और देकर अपनी कविता को एक अलग तरह से गढ़ा है। औद्योगिक क्रांति और वैज्ञानिक उपलब्धियों की वजह से नगरीय सभ्यता का तेजी से विकास हुआ, लेकिन ग्रामीण अर्थव्यवस्था चौपट हो गई। मुक्‍तिबोध की कविताओं में जो आत्मसंघर्ष दिखाई देता है वह इसी ग्रामीण जन की पक्षधरता का संघर्ष है। मुक्‍तिबोध गहरी नागरिक बोध की कविताएं करते वे हमेशा आम जन के कवि रहे हैं। कविताओं में पीड़ाओं को उन्होंने स्वर दिया है। मुक्‍तिबोध आप देखें तो नई कविता जो कहें कि आक्रोश की कविता है, और मुक्‍तिबोध की कविताओं में यह आक्रोश उनके प्रतीकों के माध्यम से बखूबी व्यक्त हुआ है। या यूं कहें कि मुक्‍तिबोध की कविताओं में जिंदगी की झल्लाई हुई आग है। ये जो अभिव्यक्ति है उनकी, वो जिंदगी के प्रति निराशा नहीं है, बल्कि जिंदगी में जो कुछ भी विद्रूपताएं हैं उसको उन्होंने अभिव्यक्त किया है और वो अभिव्यक्त भी डट कर किया है। मुक्‍तिबोध एकमात्र ऐसे कवि हैं जो किसी के भी गिरेबान में हाथ डालने से कभी संकोच नहीं करते थे। और यही तो एक साहित्यकार का काम है कि वह आम आदमी, आम जन के पक्ष में खड़ा हो और किसी से भी भिड़ने के लिए तैयार हो।
इंदौर से कवयित्री डॉक्टर पद्मा सिंह।
मुक्‍तिबोध मध्यम वर्ग के कवि हैं। मुक्‍तिबोध ने अपने वर्ग की निष्क्रियता, भय, भ्रम और जड़ परंपराओं के प्रति बहुत अपनी बात को व्यक्त किया है और उन्होंने बहुत गहरी पड़ताल की थी। उनकी कविता का जो केंद्र है वो एक शोषित और पीड़ित वर्ग बना। उन्होंने स्वतंत्रता के बाद ही अपनी देखा कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति पर आधुनिकता के नाम पर पाश्चात्य संस्कृति हावी होती जा रही है। इसीलिए उन्होंने अपनी लंबी कविताओं में भारत की यही उदार तत्वों को लिया है। उन्होंने अहिंसा, सत्य, मानवता, इसको पीड़ित होते देखा है, आहत होते देखा है। उन्होंने देखा कि आधुनिकता के नाम पर संस्कृति के मूल तत्व आहत हो रहे हैं। तो इस प्रकार से उन्होंने अपनी जो लंबी कविताएं लिखी हैं, अंधेरे में ब्रह्म राक्षस, चांद का मुंह टेढ़ा है, फिर चकमक की चिंगारियां हैं, एक भूतपूर्व विद्रोही का आत्मकथन है, दिमागी गुहा अंधकार का औरांगुटांग है, फिर ओ काव्यात्मन फणीधर है, चंबल की घाटी है, ऐसी लंबी कविताएं उन्होंने लिखी हैं। और वो वहाँ ये मोह में पड़ी हुई जड़ता की इससे मुक्ति की बात करते हैं। भ्रम और साजिशों की तमाम बंदिशें जो थी, शोषण और दमन का चक्रव्यूह था जो मध्यम वर्ग को प्रभावित कर रहा था, तो इस प्रकार से मुक्तिबोध को बहुत बेचैन करता है और इसी अपनी बेचैनी को ही उन्होंने अपनी लंबी कविताओं में व्यक्त किया है। और उनकी ये फिक्र जो है वो लगातार चलती रहती है, क्योंकि विदेशी हुकूमत ने बहुत लंबा प्रभाव डाला है हमारी भारतीय संस्कृति पर, सभ्यता पर। फिर सामाजिक विकृतियां जो फैलती जा रही हैं उसकी भी हम देखते हैं मुक्तिबोध की कविताओं में ये बहुत देखने को मिलता है। और उनकी जो काव्य चेतना है वो समूह चेतना है। ये आजादी के बाद जो जैसे देश ने पूरी तरह से महसूस भी नहीं किया था कि आजादी होती क्या है। जैसे चांद का मुंह टेढ़ा है कविता में उन्होंने नगर के जीवन की उदासी और व्यक्तित्व का विखंडन और विकास के टूटते स्वप्न, इन सबको अपनी कविताओं में शामिल किया है। और विकास की भ्रमित स्थितियों का उन्होंने बड़ा सुंदर चित्रण किया है। उनकी ये छटपटाहट जो है उद्विग्न कर देती है और हम आज भी जब भी पढ़ते हैं तो हमको पता लगता है कि व्यक्ति के अंदर की जो चेतना है वो किस प्रकार से सांस ले रही है। तो कविता को में जो तनाव होता है, काव्य में भी एक तनाव होता है जो व्यक्ति के तनाव को मुक्त करता है। तो इस प्रकार से उनकी जो लंबी कविताएं हैं, ज्यादातर वो लंबी कविताओं के लिए ही जाने जाते हैं। तो वो अपने ढंग के एक अलग कवि हैं। साहित्य में उनका जो स्थान है वो बहुत अलग है, क्योंकि वो जो जिस तरह से गुहा अंधकार की बात करते हैं या अपनी अंदर के अंधेरों की बात करते हैं, तो वो अंधेरा आज भी है और मनुष्य के अंदर है। तो सामान्य व्यक्ति की स्वतंत्रता क्या वाकई स्वतंत्रता है, ये भी उनके मन में प्रश्न उठता है। और उनकी जो बात करते हैं वो समाज के परंपराओं की बातें भी करते हैं वो, और जैसे प्रतीकात्मक है उनकी ये कविताएं। मूल्य के प्रति भी उनका आक्रोश है कि मूल्य छीज रहे हैं, स्वार्थी लोगों ने अपने लालच के लिए देश को ही नष्ट करने की ओर छोड़ दिया है। तो ये वर्तमान स्थितियां बहुत त्रासदायी हैं। विकास की जो बात करते हैं हम, तो क्या विकास का यह स्वरूप मनुष्य को संतुष्ट करता है? आम आदमी की जो पीड़ा है वो तो वहीं की वहीं है। तो मुक्तिबोध के लिए कविता जो है वो जीवन है, यानी मानव का आत्मसंघर्ष तो है ही, पर वो कविता भावना की अभिव्यक्ति नहीं है केवल, वो ना वास्तविकता भी। तो ये इस प्रकार से समय और समाज का परिवर्तनों का स्पंदन उनकी कविता में हमको दिखाई देता है। निराला में भी एक बात वो है, उनको भी इस प्रकार से असंतुष्टि थी। उसी तरह से मुक्तिबोध भी विचार और वेदना के कवि हैं, तो उनकी जो वेदना है वो बौद्धिक वेदना है। उनके उसमें कविताओं में पौराणिक प्रतीक भी आए, मिथक भी आए हैं, फिर परंपराओं से अलग उन्होंने एक नए अर्थ को कविता में स्पष्ट किया है।
इंदौर से ही कवि और लेखक संदीप श्रोत्रिय।
हिंदी के आधुनिक कवियों में मुक्तिबोध सर्वाधिक महत्वपूर्ण कवि तो हैं ही, वे बहुत जटिल कवि भी हैं। उनके संकलन चांद का मुंह टेढ़ा है की भूमिका में शमशेर बहादुर सिंह लिखते हैं कि मुक्तिबोध की कविता को किसी राजदा की तरह संभल संभल कर, सोच सोच कर, बल्कि कभी कभी दोहरा दोहरा कर पढ़ना चाहिए। किसी ने मुक्तिबोध की तुलना बरगद से की है, जो अवश्य ही मुक्तिबोध की प्रिय इमेज है, लेकिन वे स्वयं बरगद नहीं है, चट्टान है, एक ऊंची सीधी चट्टान, शिलाओं पर शिलाएं, झरने कहीं नहीं, केवल गहरी बावड़ियां, सूखे कुएं, झाड़ झंखाड़, ऊंची नीची पगडंडियां, जैसे मालवा के पठार और मध्य प्रदेश उबड़ खाबड़ धरती। इसी मध्य प्रदेश के छोटे बड़े कस्बों से निकला ये कवि धरती के आतंक और रहस्यमय इतिहास और उनके बीच लहूलुहान मनुष्य के जीवन संघर्ष का एक पुख्ता और प्रमाणिक कवि बन गया। तो क्या मुक्तिबोध सिर्फ इमेज और बिंबों के कवि थे? क्या वे केवल फैंटेसी और सपनों को चित्रित करने वाले कवि थे? क्या वे मात्र एब्स्ट्रैक्ट रचते थे? नहीं, वे इन सब को कविता में शामिल करते हुए भी हर एक पंक्ति में किसी चित्र के उभार को घूरती और तारती हुई आंख से प्रत्यक्ष करती कविता के सबसे विश्वसनीय कवि थे। उनकी कविता से गुजरते हुए हम देखते हैं कि मुक्तिबोध हमेशा एक विशाल और विस्तृत कैनवास लेते हैं जो कभी समतल नहीं होता। और फिर मुक्तिबोध युग के उस चेहरे की तलाश करते हैं जो इतिहास के मलबे तले दब गया है लेकिन जीवित है। बहुत नीचे की तहों में दबे उस मनुष्य से कवि कहता है, कोशिश करो, कोशिश करो जीने की, जमीन में गढ़कर भी। यही उम्मीद और जिजीविषा मुक्तिबोध और उनकी कविता को बेहद खास बनाते हैं।
मुक्तिबोध, स्वरांश सौजन्य संतोष अग्निहोत्री, आकाशवाणी इंदौर।
26 नवंबर को संविधान दिवस है। हमारे देश में संविधान साक्षरता बढ़ाने की दिशा में बहुत लोगों ने कार्य किया है।
लेकिन बच्चों में संविधान के प्रति जागरूकता बढ़ाने में उनकी रुचि का ध्यान रखना आवश्यक है। मुंबई निवासी पद्मश्री से अलंकृत मराठी लेखक और शिक्षाविद रमेश पतंगे ने अपनी पुस्तक में इसी बिंदु का ख्याल रखा।
स से संविधान।
बच्चों के लिए मैंने एक किताब लिखी, स संविधानाचा, ये सी फॉर कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसा उसका अंग्रेजी में अनुवाद हुआ, हिंदी में भी हुआ। और ये पहले की किताबों का भी हिंदी, गुजराती, इन भाषाओं में उनका अनुवाद तुरंत हो चुका है। ये संविधान की जो किताब है, कोई भी किताब मैं दोबारा नहीं लिखता हूँ, लेकिन ये संविधान की बच्चों की किताब है, ये मुझे 3 बार लिखनी पड़ी, क्योंकि पहली बार लिखी, फिर शिक्षा क्षेत्र के जो शिक्षक है पढ़ाते उनके पास भेजी, उनके अभिप्राय मांगे कि भाई आप देखो, आपको पढ़ाना है, आपको कैसे लगता है। उन्होंने कुछ सूचनाएं की, जो सूचनाएं मुझे लगी कि इन सूचनाओं का पालन करना चाहिए, फिर मैंने रीराइट किया। ऐसे एक 2-3 बार उसको रीराइट करने का काम करना पड़ा।
कभी बच्चों से अभिप्राय लिया आपने?
हाँ, बच्चों के भी हमने वीडियो बनाए और वो हमारी जो मार्केटिंग विभाग है उसने वो यूट्यूब पर सब वीडियो डाल दी है। क्योंकि उस पुस्तक में मैंने क्या किया कि 40 पन्नों की पुस्तक है, उसमें 20 पन्नों का केवल मैटर है और 20 पन्ने सारे चित्र है। क्यों बच्चों को देख देना है तो चित्र में देना चाहिए, बड़े बड़े चित्र उसमें बनाए हैं और उसमें भिन्न भिन्न प्रकार की कहानियां दी है जिससे वो समझ में आएगा। उदाहरण के लिए कि इस संविधान में आत्मा भरने का जो काम है, जान भरने का काम जो है, वो पूज्य डॉक्टर बाबा साहब जी ने किया है। कैसे किया? तो 4 लोग जंगल से जा रहे थे, एक पंडित था, एक सुतार था, एक दर्जी था, एक सोनार था। रात में एक झाड़ के नीचे बैठ गए। वो सुतार के पास पहले काम आया, तो 3 घंटा जागना है, तो नींद से बचने के लिए बाजू में एक लकड़ी पड़ी थी बड़ी, तो उसका उसने सुंदर सी एक मूर्ति बनाई, एक स्त्री की मूर्ति बनाई। फिर आया वो दर्जी है, उसकी बारी आई, उसने देखा कि क्या सुंदर मूर्ति बनाई है, लेकिन कपड़े नहीं इसके ऊपर, तो मैं कपड़े बनाऊंगा।
फिर बाद में सुनार आया, सुनार ने कहा कि सुंदर मूर्ति है, कपड़े भी सुंदर है, इसको अगर गहने पहनाओगे तो ये तो अद्भुत सुंदर हो जाएगी। तो वो गहने पहना दिए। फिर वो मंत्र जानने वाला जाग गया, तो उसने देखा कि इतनी सुंदर स्त्री है, इसके अंदर अगर मैं जान डाल दूँ तो और अधिक सुंदर हो जाएगी। तो इस प्रकार से वो जान डाल देता है। तो वैसे ही संविधान का एक ढांचा बनाया गया, उसके एक कलम बनाया गया, चर्चा हो गई, सब कुछ हो गया, लेकिन उसमें प्राण डालने का जो काम है वो पूज्य बाबा साहब अम्बेडकर ने किया। तो बच्चों को बहुत सुंदर समझ में आता है। ऐसी अनेक कहानी है।
समय का ये पड़ाव साहित्य जगत की कुछ मूर्धन्य हस्तियों के जीवन चक्र के साथ जुड़ा हुआ है। नागार्जुन, श्रीलाल शुक्ल, उर्दू शायर ज़ौक और अफसाना निगार कृष्ण चन्‍दर, अंग्रेजी नॉवेलिस्ट राजा राव और मराठी कन्नड़ा कवि ज्ञानपीठ से सम्मानित डी.आर. बेन्‍द्रे के अतुलनीय योगदान को Sahitya Bharati का नमन।
इसी के साथ नवोदिता मिश्रा और
नीलम मलकानिया को अनुमति दें।
नमस्कार।
नमस्कार।